नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस Video में हम बात करेंगे कई बड़ी अपडेट के बारे में यूपी टीईटी 2021 को लेकर। इसके अलावा यूपी टीईटी के परिणाम के बारे में, साथ ही अगर बात की जाए नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर, साथ ही उत्तर प्रदेश के अंदर कई बड़ी भर्तियों को लेकर यहाँ से जो संकट के बादल हैं मंडराने शुरू हो गए हैं। वहीं दूसरी तरफ नियुक्तियों के साथ साथ भर्तियों की भी जांच की जाएगी और इसके अलावा उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती भी यहाँ पर रडार पर है। बाईस हज़ार को लेकर साथ ही यूपीपीएससी की तरफ से पीसीएस 2022 के नोटिफिकेशन के बारे में सारी जानकारी आप सभी को दी जाएगी। Video को जल्दी से लाइक कर दें, साथ ही शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आप सभी को इस चैनल के माध्यम से लगातार सभी जानकारियाँ सबसे पहले मिलती रहें। तो चलिए दोस्तों, Video शुरू करते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अनअकैडमी लेकर आया है स्कॉलरशिप टेस्ट, जो कि 27 फरवरी 2022 को होगा, जिसमें आप सभी की वन रैंक आने पर लैपटॉप और सेकंड और सिक्स से लेकर स्मार्टफोन, इसके अलावा अगर आप सात से लेकर सोलह के बीच में आते हैं तो आपको ईयरफोन मिलेंगे। इसके अलावा और भी रैंक वाइज आप सभी को जो इनाम है वो डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। साथ ही अनअकैडमी लेकर आए टॉप बैचेज टॉप एजुकेटर्स के साथ, जो कि स्टार्ट हो रहे हैं उन्नीस फरवरी से और कई बैच स्टार्ट हो रहे हैं तेईस फरवरी दो हज़ार बाईस से, जैसा कि आप सभी स्क्रीन पर देख सकते हैं। S S C, C G L, C H S L, इसके अलावा सी पी ओ दो हज़ार इक्कीस। इसके अलावा अगर आप किसी भी कंप्लीट बैच की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो लिंक आप सभी को Video की डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। Video की डिस्क्रिप्शन दिए गए लिंक के थ्रू आप सभी आर गौतम टेन लगाकर अभी परचेस करें और अनअकैडमी पर कोई प्लस सब्सक्रिप्शन लेते समय आर गौतम टेन लगाएं। अलग अलग वैकेंसी के लिए, चाहे वो हरियाणा पुलिस हो, यूपी पुलिस हो, या फिर सीपीओ, या फिर जीडी कांस्टेबल, या फिर इंग्लिश की टेस्ट सीरीज के बारे में। इसके अलावा एसएससी एस्पिरेंट्स के लिए यहाँ पे फ्री टेस्ट सीरीज भी देखने के लिए मिलती है, जिनका शेड्यूल आप सभी के सामने दिया गया। आप सभी चाहें तो इनको भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अनअकैडमी लेकर आए आइकॉनिक फीचर, जिसमें आप सभी पिक्चर को अपलोड करके अपना जो डाउट है वो पूछ सकते हैं। साथ ही अपने फेवरेट एजुकेटर से रेज हैंड करके भी आप सभी अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए लिंक Video की डिस्क्रिप्शन में है। कोई भी यहाँ पर सब्सक्रिप्शन लेते समय आर गौतम टेन लगाना बिल्कुल ना भूलें। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि यूपी टीईटी को लेकर मैंने लगातार आप सभी को तमाम जानकारियां दी। पीएनपी सचिव से लगातार इसके संबंध में जानने का प्रयास किया गया कि भाई यूपी टीईटी का परिणाम कब तक जारी होगा, क्योंकि 23 तारीख को आप सभी की Answer key आनी थी और 25 तारीख को आपका रिजल्ट घोषित होना था। भले ही चुनावी आचार संहिता के बीच में सभी काम हो रहे थे, लेकिन ऐसे में यूपी टीईटी को लटकाने का एक नया तरीका मिल गया और अब ऐसे में यूपी टीईटी को पूरे तरीके से यहाँ से स्थगित कर दिया गया है, जिसको लेकर यहाँ से जो आदेश है वो भी जारी कर दिया गया है। मैं पहले आप सभी को दिखा दूँ यूपी टीईटी 2021 के बारे में। तो आज के समाचार पत्रों में आप सभी को भर भर की जानकारियां देखने के लिए मिलेंगी यूपी टीईटी 2021 को लेकर। यहाँ पर दोस्तों आपके सामने आता है कि टीईटी परिणाम के लिए करना होगा इंतजार। परीक्षा 23 जनवरी 2022 को संपन्न करवाई गई थी। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2021 का परिणाम निर्धारित समय सारणी पर नहीं जारी होगा, ये बात स्पष्ट हो गई है। सचिव परीक्षा नियामक अधिकारी का प्रस्ताव को लेकर शासन ने फिलहाल स्थगित कर दिया है। यूपी टीईटी को लेकर जो प्रस्ताव बनाकर पीएनपी सचिव के माध्यम से भेजा गया था कि भाई हम चुनावी आचार संहिता के बीच में परिणाम को जारी कर सकते हैं या नहीं, तो उस प्रस्ताव को यहाँ पर आयोग की तरफ से या फिर शासन की तरफ से स्थगित कर दिया गया है और पीएनपी को ये आदेश दे दिया गया है कि यूपी टीईटी संबंधित जो भी उनकी तरफ से प्रस्ताव है फिलहाल के लिए स्थगित है।
नीचे आपके सामने जानकारी देखने के लिए मिलेगी कि ऐसे में अब उम्मीद है कि यूपी टीईटी 2021 का जो विधानसभा चुनाव के बाद ही आपका जो परिणाम वो जारी किया जाएगा और इससे पहले अब आपका परिणाम जारी होने की संभावना नहीं है, क्योंकि चुनावी आचार संहिता जो खत्म होगी वो चुनाव के परिणाम आ जाने के बाद ही ख़त्म हो जाएगी और ऐसे में इसके आगे जो प्रक्रिया होगी उसको लेकर फिर से पीएनपी के माध्यम से एक नया प्रस्ताव बनाकर भेजा जाएगा। नए प्रस्ताव के अंदर ये बताया जाएगा कि हमें यूपी टीईटी 2021 का परिणाम जारी करना है, शासन इसको लेकर अनुमति दे दे, फिर शासन एक दो हफ्ते के अंदर जवाब देगा और उसके बाद में आपका जो परिणाम है वो जारी होगा। मतलब जो काम आप सभी का फरवरी में होने वाला था अब वो मार्च पंद्रह तारीख के बाद ही आपको देखने के लिए मिलेगा। 28 नवंबर को यूपी टीईटी पेपर आउट हो जाने के चलते परीक्षा को निरस्त कर दिया गया था। उसके बाद में 23 जनवरी 2022 को इस परीक्षा को करवाया गया, जिसको लेकर तमाम विवाद देखने के लिए मिले। लेकिन उसके बाद उत्तर कुंजी जब जारी हुई तो अभ्यर्थियों से आपत्तियां ली गई। आपत्ति लेने के बाद में समय सारणी के अनुसार 23 फरवरी को आपकी जो संशोधित Answer key आनी थी और 25 को आपका परिणाम घोषित होना था, लेकिन इसी दौरान विधानसभा चुनाव की आचार संहिता लग गई, इस कार्यक्रम को आगे नहीं बढ़ सका। ऐसे में सचिव परीक्षा नियामक अधिकारी के माध्यम से प्रस्ताव बनाकर शासन को भेजा गया था परिणाम जारी करने के लिए। लेकिन अगर बात की जाए शासन के पदाधिकारी को लेकर, यहाँ से हाल ही में हुई बैठक के अंदर इस मुद्दे को फिलहाल स्थगित कर दिया गया है। अब इस मुद्दे को लेकर यहाँ से अगर कहा जाए तो यूपी टीईटी 2021 ठंडे अवस्थे में डाल दिया गया है। अब जो भी होगा वो 10 मार्च के बाद ही आपको देखने के लिए मिलेगा। ज़्यादातर भर्तियों के अंदर हमें यही देखने के लिए मिल रहा है। मतलब ये है कि यूपी टीईटी 2021 की जो रिजल्ट की तारीखें होंगी, परिणाम की जो नई तारीख होगी वो आपको 10 मार्च के बाद देखने के लिए मिलेगी। अब आपका परिणाम न जारी होगा और न ही आपकी Answer key जारी की जाएगी। अभ्यर्थियों को अभी और लंबा इंतजार करना होगा। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अंदर कई बड़ी भर्तियों को लेकर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर कई ऐसी भर्तियां हैं जिनके अंदर धांधली और भ्रष्टाचार के समय समय पर आरोप लगे हैं। भले ही उन भर्तियों को लेकर छात्रों की तरफ से मामले न्यायालय में गए हों या फिर एसटीएफ की तरफ से तमाम जांच की गई हो, लेकिन उनका कोई भी अंतिम निष्कर्ष नहीं निकला था। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले पाँच सालों के अंदर जब से योगी सरकार बनी, उन्होंने पिछले पाँच सालों में हुई भर्तियों को लेकर बार बार कार्रवाई की, कई भर्तियों की जाँच की, कई भर्तियों को रद्द किया गया। अब सेम आपको उत्तर प्रदेश के अंदर देखने के लिए मिल रहा है। हालांकि अभी तक कोई नई सरकार तो नहीं बनी है, लेकिन जो भी सरकारें बनने का दावा ठोक रही हैं उनके माध्यम से कहा जा रहा है कि अगर हमारी सरकार बनती है तो आगामी पाँच सालों के अंदर जिन भर्तियों के अंदर धांधली भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं उन भर्तियों में जांच की जाएगी, न बल्कि सिर्फ जांच की जाएगी, इसके खिलाफ कार्रवाई भी देखने के लिए मिलेगी, चाहे वो भर्तियां चल रही हैं या फिर नियुक्तियां हो चुकी हैं। ऐसे में सबसे बड़ी विवादित भर्ती उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर भी यहाँ से जो टारगेट है वो किया जा रहा है। इससे पहले भी जानकारी निकली थी, आज एक बार फिर से जानकारी निकली है जैसा कि दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि अगर बात की जाए अखिलेश यादव की तरफ से बार बार नई शिक्षक भर्तियों को लेकर तो ऐलान किए जा रहे हैं, नई भर्तियों के बारे में तो ऐलान किए ही जा रहे हैं, लेकिन ऐसे में नियुक्ति और धांधली की जांच को लेकर भर्तियों का खुलेगा पिटारा तक की यहाँ पे जानकारी है वो दी जा रही है। उसके नीचे आपके सामने जानकारी देखने के लिए मिलेगी। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने सभाओं में जाकर जनसंपर्क यात्रा के दौरान भर्तियों का मुद्दा उठाकर युवाओं एवं छात्रों को कहीं ना कहीं अपनी ओर साधने का कार्य किया है। उन्होंने सपा सरकार बनने पर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में हुई आरक्षण की अनदेखी तथा अन्य गड़बड़ियों की जांच करने की बात भी कही है। जैसा कि मैंने कहा कि कई ब्लैक लिस्ट के अंदर भर्तियां हैं, जिसके अंदर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को भी कहा जा रहा है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के लेकर अगर उनकी सरकार बनती है तो पहले तो यहाँ पे आरक्षण की जाँच की जाएगी। आरक्षण के बाद यहाँ पे और भी जो गड़बड़ियाँ देखने के लिए मिली हैं उनको लेकर जाँच की बात की गई है। साथ में नियुक्तियों का जो पिटारा है वो भी खोलने का वादा किया गया है। अगर बात की जाए हाल ही में उनकी तरफ से बृहस्पतिवार को जो कहीं ना कहीं जनसंपर्क यात्रा निकाली गई थी, जिसके क्रम में उन्होंने बोलते हुए इस मुद्दे को लेकर जानकारी दी। साथ ही उन्होंने कहा कि युवाओं को रोजगार से जोड़ा जाएगा, नीचे जानकारी लिखी हुई है। अब तक अगर बात की जाए सरकारी विभागों के अंदर लगभग 11 लाख से ज़्यादा जो पद है वो खाली है। आईटी सेक्टर के अंदर लगभग 22 लाख से ज़्यादा भर्तियों का वादा किया है। इसके अलावा और भी तमाम जानकारी आप सभी के सामने लिखी हैं। उन्होंने कहा कि बीएड टीईटी पास युवाओं को समायोजित किया जाएगा, 2016 भर्ती प्रक्रिया को पूरा किया जाएगा। उन्होंने ये भी बताया कि नए पाठ्यक्रम को तैयार करने के बाद अगर बात की जाए तो यहाँ पे जो भी अभ्यर्थी आयु सीमा को लेकर परेशान है उन सभी मुद्दों को लेकर ही विचार किया जाएगा। साथ ही उनकी तरफ से यहाँ पे विपक्ष को कहीं ना कहीं साधा निशाना, नीचे लिखा हुआ है कि सब कुछ बेच दिया गया तो यहाँ पे नौकरी कैसे दी जाएगी और भी तमाम चीज़ें। लेकिन एक बात यहाँ से पूरे तरीके से तय है कि आगामी समय के अंदर अगर कोई नई सरकार बनती है तो कई ऐसी भर्तियां हैं जिनको लेकर विवाद हुआ था और जो जांच कहीं ना कहीं इस, इस सरकार के अंदर नहीं हो पाई उस सरकार के अंदर अवश्य की जाएंगी, क्योंकि ज़्यादातर यही देखने के लिए मिलता है जब भी कोई नई सरकार आती है तो उन सभी विवादित भर्तियों को लेकर यहाँ से कहीं ना कहीं कार्रवाई की जाती है, जिनको लेकर पिछले पाँच सालों में काफ़ी ज़्यादा चर्चाएं देखने के लिए मिली थी। और चर्चाएं तो कई भर्तियों को लेकर देखने के लिए मिली, चाहे वो एल टी ग्रेड हो उनहत्तर हज़ार हो, या फिर अगर बात की जाए अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती हो, या फिर इसके अलावा और भी कई बड़ी भर्तियों को लेकर जिनके ऊपर अभी संकट के बादल हैं। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से आने वाली एक और नई भर्ती को लेकर। जैसा कि दोस्तों मैंने कल की रात की वीडियो के अंदर आपको जानकारी दी थी कि यूपीपीएससी के माध्यम से एक नई विज्ञप्ति जारी की गई है, जिसमें आपको बताया गया कि बहुत जल्द यूपीपीएससी के माध्यम से एक और नई भर्ती का जो नोटिफिकेशन है वो जारी किया जाएगा। उसी के संबंध में जानकारी आप सभी के सामने देखने के लिए मिलेगी कि पीसीएस 2022 की अगर बात की जाए तो एसडीएम के लगभग उनतालीस पद हैं, तो वहीं 200 पदों का जो अधियाचन है वो यहाँ से लगभग मिल चुका है।
ऐसे में पीसीएस 2022 का जो नोटिफिकेशन होगा वो इसी महीने जारी होने की संभावना बताई जा रही थी। हाल ही में चेयरमैन से जब मुलाकात हुई तो उनकी तरफ से बताया गया था कि इसी महीने के अंत तक इस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। 6 जून को प्रस्तावित प्रारंभिक परीक्षा को लेकर यहाँ से जानकारी आप सभी के सामने लिखी हुई है। इसके अलावा अगर बात की जाए उनतालीस पदों पर एसडीएम के यहाँ से अधियाचन मिल चुके हैं। कुल पदों की जो संख्या लगभग 200 पदों की है। अगर इसी महीने इसका भर्ती का विज्ञापन जारी हो जाता है तो 6 जून को होने वाली परीक्षा को आगे नहीं बढ़ाना होगा। तो ऐसे में ये बात हो जाती है पीसीएस 2022 के नोटिफिकेशन के बारे में। लगातार अपनी प्रिपरेशन करते रहें, जल्द नोटिफिकेशन जारी होगा। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए उत्तर प्रदेश के अंदर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर, जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि अखिलेश यादव की तरफ से बार बार नई भर्तियों को लेकर ऐलान किए जा रहे हैं। कल की तारीख में मुख्यमंत्री योगी की तरफ से भी यहाँ पर ऐलान किया गया। उन्होंने कहा कि अगर हमारी सरकार आगामी पाँच साल के अंदर बनती है तो हर घर में एक नौकरी दी जाएगी। इसके अलावा कुछ खास बयान देखने के लिए नहीं मिला। तो वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो अखिलेश यादव की तरफ से एक बार फिर से ऐलान किया गया कि अगर उनकी सरकार बनती है तो सतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा।
तो कुंडा में भी गुलशन होगा और गुलशन जीतेगा तो सरकार भी बनेगी। और ये हमारे जो सत्तानवे हजार शिक्षक भर्ती वाले आए हैं, ये जानते होंगे विधायक कुछ नहीं कर सकता है, सरकार कर सकती है, इसलिए हम आपकी मदद करेंगे। ये बीएड टेट वाले लोग हैं, ये भी जानते हैं कि अगर कोई मदद कर सकता है तो इनकी सरकार मदद कर सकती है।
लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात करें बाईस हज़ार प्राथमिक भर्ती को लेकर, जैसा कि दोस्तों कल सुबह की वीडियो के माध्यम से मैंने आपको जानकारी दी थी कि बाईस हज़ार सीटों को लेकर एक बार फिर से मामला न्यायालय में गया है, जहां पर 6,800 की भर्ती के ऊपर स्टे लगाए जाने की मांग की गई है। मैंने कहा था कि जैसे ही सुनवाई होगी उसके बाद आपको जानकारी दे दी जाएगी। कल इस मामले को लेकर दो याचिकाएं लगी हुई थी। पहली याचिका पर नंबर आया लेकिन दूसरी याचिका पर नंबर नहीं आ पाया, लेकिन दोनों एक ही मुद्दे थे, तो ऐसे में दोनों मुद्दों को उठाकर टैग कर दिया गया। जिस मेन याचिका के ऊपर हाल ही में हाईकोर्ट की तरफ से आदेश दिया गया था, जिसमें हाईकोर्ट ने कहा था कि एक पद के सापेक्ष दो अभ्यर्थियों की नियुक्ति कैसे करेंगे, उसी याचिका के साथ में महेंद्र सिंह करके कोई याचिका है, शायद नाम मुझे कंफर्म नहीं है, लेकिन जो तेरह एक सौ छप्पन के समथिंग उस याचिका का नंबर है उसी के साथ में कनेक्ट कर दिया गया है। फिलहाल हाईकोर्ट की तरफ से कहा गया है कि जब तक उस याचिका को लेकर कोई फैसला नहीं हो जाता तब तक ना 6800 के बारे में कोई आदेश दिया जाएगा और ना ही अगर बात की जाए बाईस हज़ार सीटों के बारे में कोई आदेश आएगा। पहले हाईकोर्ट की तरफ से उस मुद्दे को डिसाइड किया जाएगा कि 6800 वैलिड हैं, अगर 6800 को नियुक्तियां दी जाती हैं फिर उसके बाद में आगे की कार्रवाई को लेकर इस याचिका पर सुनवाई होगी। इन शॉर्ट अगर कहा जाए कि बाईस हज़ार को लेकर कल की तारीख में हुई सुनवाई के बाद से इस याचिका को उसी मामले के साथ टैग कर दिया गया है। अब एक साथ इन मुद्दों पर सुनवाई देखने के लिए मिलेगी। जो भी अपडेट होगी इस चैनल के माध्यम से आपको दे दी जाएगी। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।